सोन बदर में किसानों के साथ जमीनी विवाद में मारे गए दस किसानों के परिजनों से मिलने के लिए कॉंग्रेस ने तरी वक कॉंग्रेस की महा सची प्रेंका गांदी को रोके जाने से वह सोन बदर के चुनार के लिए में हिरासत मिले जाने के विरोध में करनाल के कॉंगरेस कारे करता दुआरा लगू सची वाले के सामने धरना दिया गया और अपना रोश प्रकट किया गया इस अवसर पर उन्होंने यूपी में अधित्यनाथ योगी की सरकार को बरखास करने की मांग की उन्होंने कहा कि किसानों के साथ हुई ज्यात्ती को लेकर प्रिंका गांधी उनसे मिलने पहुची परंतु प्रिशासन द्वारा रोक कर जो कारेवाई की गई उसकी कड़े शब्दों में निंदा की जाती है इस मौके पर करनाल के सक्रिये कॉंगरेसी नेता वग कॉंगरेस कारे करता मौजूद रहे के लिए प्रिंका गांधी जी गई थी वहां के परशासन ने उनको रोक के गिरिपतार कर लिया रोज सबरूप हमारी कोंगरेसी जीला कोंगरेस करना और देश वर में हमारा परदर्शन करना परदर्शन जारी है कि योगी अटाओ और देश बचाओ ये हमारा कोंगरेसी को किसानों पर अत्याचार किया है योगी सरकार ने इसके ख़लाब हम निंडा करते हैं और हमारी यही है कि योगी सरकार को जल्द से जल्द हटाया जाए यही हमारी मुख्यमा है क्या मामला पूरा पूरा मामला ये है कि कोई जमीन से समन्नित मामला है लोगों पर मतलबां बहुत ही निर्दें तृरीके से उन पर लाड़िया बरसा आई गए और उन पर हमला किया गया जिसे बहुत से किसान परवार उस में पीडित हैं और उसी के दुख दख को थोड़ा कम करने के लिए हमारी निता स्रीमती प्रिंगा गांधी आज यूपी के दोरे पे थी तो यूपी पर सासन की तरफ से उनको परिजनों से मिलने के लिए रोका गया और उनकी बार-बार कहने पर कि हमें वही ओडर तो दिखाएं सरकार का क्या ओडर है मोखी हमारे पास पहुन आया है उपर से मोखी बात के अधार पर उनको रोक लिया गया और उनसे परिजनों से मिलने नहीं दिया गया तो मैं इस तरीके से जो निर्वकुस सरकार है यूपी सरकार उसकी कड़ी निंदा करता हूँ और चैनल लोगों से यही अपील करता हूं कि इस दर्ने में जादा से जादा से योगता है। योपी की वाजबा सरकार के खिलाब प्रदर्शन किया और यह मांग कि योपी की सरकार को बरतब परखास्त किया जाए और लोकतांतरिक मुल्यों को जिवीत रखाएं।